आज मैं आपके नियू यूनिट इस्टार्ट करूँ में उनिट 8 दा वर्ड अरांड अरांड इस मीन्स होता है जो संसार हमारे चारो तरफ है उसके बेस पर यह सारी चाप्टर्स बने हैं आज मैं आपका चाप्टर फर्स्ट इस्टार्ट कर रहे हूं दा फूट वी एट वो खाना जो हम खाते हैं देखिये वेटा कॉलम अ में आपको सारी फूट के नेम दे रखे है कॉलम वी में सारी आपको पिच्चर को देखना है 15 ते त्र फूट जेम के बना बने होता है इस लिए हांपर नैमर बन्स oll मिल्क इनसमें से कौन सी चीज़े जो मिलक से मिलकर बनी होती है, वह है बटर, नमबर टू, राइस, राइस से प्लाव बना होता है, नमबर त्री, फ्लोर, फ्लोर मीज आटा, आटे से ब्रेट बनी होती है, फिस पोटेटो, पोटेटो से चिप्स बनी होते हैं, शिक्स, एक्स, एक से omelette बनता है 7 tomato, tomato से ketchup बनती है, ash guard ash guard से pita बनता है ओके बिटा, so this chapter is complete, now let's come on next chapter, यह chapter complete हो गया अब second chapter पर जाते हैं second chapter है place of worship यानि जगा जहां पर पूजा की जगा होती है, जिसे first picture किसकी है church की, तो हमने church की spelling complete करी, c-h-u-r-c-h church, second image किसकी है वो है mox की, m-o-f-q-u-e mox, third picture किसकी है वो है temple की, t-e-m-p-l-e temple, fourth picture गुर्दवारा, g-u-r-d-w-a-r-a गुर्दवारा, and fifth picture is monastry m-o-n-a-s-d-e-r-y monastry so today, your, this chapter is also complete, let's come on next chapter, next chapter understanding sign, यहाँ पर क्या है, यहाँ पर आपको sign दे रखे हैं, और यहाँ पर आपको बताना है, ठीक है, correct sign पर उस पर टिक करने से है, silence please, इसका sign जो होता है वो कौन सा, लाइब्रेडी में यूज होता है, या फिर रेलवे स्टेशन पर, लाइब्रेडी में next में देखिए, sign है, please switch off your mobile phone, mobile phone off कर दीजिए shopper कहते हैं, यह aeroplane में, aeroplane में कहते हैं next step का, use dustbin, dustbin यूज करना, पार्क में यह कार में, पार्क में फिर stand in a queue, एक queue में, यानि एक line में खड़े रहे, your home घर पर या bus stand पर, bus stand पर, use zebra crossing, zebra crossing को use करो while crossing a road, एक road cross करने में, या while walking on a footpath या footpath पर चलने में, while crossing a road, slow ahead, धीरे चलिए near an office, office के पास में, या near a school, school के पास में, so today this chapter is also complete, your three chapter is complete, class second, okay, thank you class